से देखा जाए तो पूर्णिया में अभी भी मजबूती से आगे यहाँ पर pappu yadav ही नजर आ रहे हैं। और जिस तरीके से जो आंकड़ा यहाँ पर वोट प्रतिशत का आया था कि लगभग अट्ठावन से साठ प्रतिशत मतदान पूर्णिया में हुआ बीती छब्बीस अप्रैल को मतदान वाले दिन, तो pappu yadav यहाँ पर काफी आगे नजर आ रहे
तो जिस प्रकार से अभी तक कांग्रेस ने कोई निर्णय नहीं लिया है pappu yadav के खिलाफ, तो ये चीज तो अब साफ तौर पर दिखाई दे रही कि कहीं ना कहीं कांग्रेस pappu yadav पर
जो चाहे वो जेडीयू के उम्मीदवार हो संतोष कुशवाहा या फिर बीमा भारती हो आरजेडी की, वो क्या वाकई उस तरीके से चुनाव के बावजूद भी सक्रिय हैं, ये एक बड़ा सवाल।
नमस्कार, मैं नाज़मीन खान और आप देख रहे हैं SPN9news। 26 अप्रैल को बिहार की पूर्णिया लोकसभा सीट पर मतदान होने के बाद जहां आरजेडी के प्रत्याशी बीमा भारती और जहां जेडीयू के प्रत्याशी संतोष कुशवाहा कहीं गुम नजर आ रहे हैं, तो वहीं pappu yadav अभी भी पूर्णिया में ताल ठोकते हुए दिखाई दे रहे हैं। अभी भी pappu yadav ये साबित करने में लगे हुए हैं कि पूर्णिया की जनता उनके साथ है और जो नतीजे सामने आएंगे वो pappu yadav के हक में आएंगे, जिससे अभी से यही अंदाजा लगाया जा रहा है कि क्या lalu prasad yadav भी pappu yadav से मुलाकात करते हुए देखे जा सकते हैं। क्या बीमा भारती का अब समय आता हुआ नजदीक आ रहा है कि अब वो आरजेडी को छोड़ने वाली हैं? क्योंकि जैसे ही pappu yadav के कद की बात करें तो अभी पूर्णिया में पहुंचे, जनता के बीच में पहुंचे, दुख दर्द को बांटते हुए नजर आए और वहां पर एक बात कहते हुए दिखाई दे कि pappu yadav वही पुराने अवतार में है जो हमेशा से जनता की सेवा के लिए आगे रहता है। pappu yadav ये दावा करते हुए नजर आए कि पूर्णिया पर यहाँ पर उनका बेटा ही जीत हासिल करके रहेगा। तो कहीं ना कहीं इशारा pappu yadav जरिए भी दिया जा रहा है कि वही निर्दलीय चुनाव जीतते हुए पूर्णिया से नजर आएंगे। इससे जुड़े हुए तमाम सवाल बनते हैं। न्यूज रूम में मौजूद हैं अक्षय, मेरे साथ मौजूद हैं। अक्षय, क्या लगता है कि वोटिंग हो चुकी है लेकिन अभी भी पूर्णिया में pappu yadav अपनी एक तरीके से दिखाने की कोशिश कर रहे हैं कि वो जनता के बीच में जाते हैं, जुड़ते हैं, जनता उन्हें पसंद कर रही है। वहीं बीमा भारती और संतोष कुशवाहा कहीं ना कहीं गायब नजर आ रहे हैं। क्या अंदाजा लगा लिया जाए जीत पक्की है?
हैं। देखिए, ये चीज़ केवल अब की नहीं है, पूर्णिया में पहले भी देखा गया है कि pappu yadav बेहद यहाँ पर सक्रिय रहते हैं और रहते आए हैं सक्रिय, और उनकी सक्रियता की मैं कहूँगा यहाँ पर कहीं ना कहीं कारण भी बना है कि पांच बार वो अपने राजनीतिक करियर में सांसद रहे हैं, जिसमें से तीन बार केवल वो पूर्णिया से रही हैं। और pappu yadav का अच्छा खासा जनाधार पूर्णिया में है। इस बात का जिक्र pappu yadav ने खुद बीती चार अप्रैल को नामांकन भरते दौरान किया था कि जब कभी भी मैंने पूर्णिया से चुनाव लड़ा है तो पूर्णिया की जनता ने अन्य संसदीय क्षेत्रों की जनता की तुलना में हमारा ज्यादा बेहतर समर्थन किया है। तो इस हिसाब से देखा जाए तो पूर्णिया में अभी भी मजबूती से आगे यहाँ पर pappu yadav ही नजर आ रहे हैं। और जिस तरीके से जो आंकड़ा यहाँ पर वोट प्रतिशत का आया था कि लगभग अट्ठावन से साठ प्रतिशत मतदान पूर्णिया में हुआ बीती 26 अप्रैल को मतदान वाले दिन, तो pappu yadav यहाँ पर काफी आगे नजर आ रहे हैं, क्योंकि pappu yadav के निर्दलीय उम्मीदवार के तौर पर उतरने से पहले तक मामला यहाँ पर संतोष कुशवाहा और बीमा भारती के बीच में माना जा रहा था, लेकिन उनके आने से मामला न केवल या कहीं के मुकाबला न केवल त्रिकोणीय हुआ, बल्कि जो यहाँ पर एक पहलू, एक जो तराजू है वो pappu yadav की तरफ ज्यादा झुक गया है और उसके सीधा यहाँ पर कारण कहीं ना कहीं pappu yadav की सक्रियता और उनकी मजबूती जनता के बीच, पुणे की जनता के बीच है। तो कुल मिलाकर pappu yadav यहाँ पर काफी मजबूत नजर आ रहे हैं।
अगर pappu yadav मजबूत नजर आ रहे हैं कि क्या जो आरजेडी का फैसला था कि बीमा भारती को उतारेंगे तो जीत हासिल करते हुए दिखाई देंगे, तो क्या वही lalu prasad yadav अब बीमा भारती के खिलाफ कोई फैसला ले सकते हैं?
देखिए, pappu yadav, अ, जब यहाँ कांग्रेस में शामिल हुए थे उससे पहले ही उन्होंने lalu yadav और तेजस्वी से उनके आवास पर मुलाकात की थी, लेकिन कहीं ना कहीं इस बात से lalu yadav, अ, उस वक्त तक तो पूरी तरीके से अवगत नहीं थे कि, अ, जब यहाँ पर मतदान प्रक्रिया से भी पहले जब यहाँ चुनाव नजदीक आ रही थी कि pappu yadav पूर्णिया को लेकर इस तरीके से अड़िग हो जाएंगे, लेकिन pappu yadav ने जब पूर्णिया की मांग रखी उसके बाद जब यहाँ lalu yadav ने बीमा भारती को प्रत्याशी बनाया यहाँ पूर्णिया से, तो वहां से फिर पूरा यहाँ पर गेम पलट गया जो पूरी तरीके से pappu yadav की फेवर में नजर आ रहे हैं। वहीं बात अगर की जाए कि क्या pappu yadav के, आ, pappu yadav को देखते हुए, pappu yadav को कहीं ना कहीं मद्देनजर रखते हुए lalu yadav, आ, बी-, बीमा भारती पर कुछ अब कड़ा यहाँ पर एक्शन लेते नजर आएंगे, तो ऐसी देखिए कोई भी संभावना नजर नहीं आती, क्योंकि अगर राजनीतिक करियर यहाँ बीमा भारती का देखी जाए तो वो भी 5 बार विधायक रही हैं और ऐसे में वो लोकसभा चुनाव लड़ने की और जीत की भी प्रबल दावेदार मानी जाती है, लेकिन वहां जो पूरा मुकाबला है वो pappu yadav के आने से पलटा है।
देखिए, जहां बीमा भारती को लेकर आरजेडी की तरफ से कोई संभावना नजर नहीं आती है कि वो उनके खिलाफ जाएंगे, लेकिन वहीं कांग्रेस पार्टी की तरफ से संभावना ये नजर आती है कि वो pappu yadav का समर्थन करते हुए खुले तौर पर दिखाई देंगे, क्योंकि निर्दलीय चुनावी मैदान में उतरे, कांग्रेस पार्टी ने इसका विरोध नहीं किया, निष्कासित करने का कहीं ना कहीं कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष अखिलेश सिंह ने ऐलान तो किया था, लेकिन वो भी कहीं ना कहीं अब गुम नजर आता है। तो क्या ऐसे में कांग्रेस पार्टी की तरफ से बड़े दिग्गज नेता या राहुल गांधी की बात करें तो क्या मुलाकात pappu yadav से होती हुई नजर आएगी? शालिनी मेरे साथ मौजूद है। शालिनी, क्या लगता है कि अब कांग्रेस पार्टी जो फैसला एक वक्त पर लेने के लिए तैयार हो रही थी कि कार्यवाही की जाएगी, निष्कासित किए जाएंगे, लेकिन अभी तक वो फैसला नहीं लिया गया है, तो क्या अब pappu yadav के समर्थन में खुले तौर पर कांग्रेस उतरेगी? राहुल गांधी क्या मुलाकात करते हुए pappu yadav से नजर आ सकते हैं?
अ, देखिए नाज़मीन, जिस प्रकार से अभी तक कांग्रेस ने pappu yadav के खिलाफ कोई एक्शन नहीं लिया है, जहां, अ, सबको ये उम्मीद, उम्मीद थी, सबको ये लग रहा था कि कहीं ना कहीं जो कांग्रेस है अब pappu yadav को बेदखल कर देगी, अ, अपने, अ, जो गठबंधन है उसमें से, लेकिन जिस तरीके से pappu yadav ने निर्दलीय नामांकन भरा, चुनाव भी लड़ा, अब पूर्णिया पर रिजल्ट आने का इंतजार है केवल। तो जिस प्रकार से अभी तक कांग्रेस ने कोई निर्णय नहीं लिया है pappu yadav के खिलाफ, तो ये चीज तो अब साफ तौर पर दिखाई दे रही कि कहीं ना कहीं कांग्रेस pappu yadav पर भरोसा जता रही है, इसीलिए उन्होंने अभी तक pappu yadav के खिलाफ किसी प्रकार का कोई एक्शन नहीं लिया है। क्योंकि अगर उन्हें कहीं ना कहीं कुछ भी गलत लगता तो वो एक्शन जरूर लेते, लेकिन उनकी तरफ से, हाँ, उनकी तरफ से जो बड़े नेता हैं उन्होंने बयान दिए हैं कि पप्पू ने औपचारिकता पूरी नहीं की है पार्टी में शामिल होने का, पार्टी अपनी पार्टी का विलय तो कर दिया है कांग्रेस में, लेकिन जो औपचारिकता होती है, जो पेपर वर्क होता है वो नहीं किया गया। लेकिन उसके बावजूद उन्होंने ये नहीं कहा कि वो pappu yadav के खिलाफ जाएंगे या pappu yadav के खिलाफ जाकर कोई एक्शन या निर्णय ले सकते हैं।
देखिए बिल्कुल, यहाँ पर अगर pappu yadav के खिलाफ वो नहीं जाएंगे तो क्या अब यहाँ पर मान लिया जाए कि जेडीयू पार्टी संतोष कुशवाहा के खिलाफ जाती हुई नजर आएगी? क्योंकि संतोष कुशवाहा की बात करें, जो वोटिंग का दिन था उस दौरान कहते हुए नजर आ रहे थे कि कोई भी चैलेंज नहीं है, कोई भी चुनौतियां नहीं है, pappu yadav यहाँ पर जीत ही नहीं सकते हैं। वही संतोष कुशवाहा का काफिला ना चुनाव से पहले देखने को मिला और ना ही चुनाव के बाद पूर्णिया में दस्तक देते हुए संतोष कुशवाहा नजर आए। तो ऐसे में यही इशारा किया जा रहा है कि क्या संतोष कुशवाहा को लेकर जो चर्चाएं चल रही थी कि जेडीयू पार्टी की तरफ से जीत दिला सकते हैं, क्या वही उन्हें हार की कगार पर पहुंचाएंगे? अबरार मेरे साथ मौजूद हैं, जानने की कोशिश करेंगे कि क्या कुछ अब पूर्णिया में संतोष कुशवाहा का होता हुआ नजर आएगा। क्या लगता है कि pappu yadav जनता के बीच में पहुंच रहे हैं, जीत का दावा कर रहे हैं, लेकिन संतोष कुशवाहा की बात करें वोटिंग के दौरान चैलेंज देते हुए नजर आए, लेकिन उसके बाद वही चैलेंज की बात करें तो खुद ही उसमें घिरते हुए संतोष कुशवाहा नजर आ रहे हैं।
देखिए, अभी भी जो है चुनाव संपन्न होने के बावजूद भी जिस ढंग से जो है वहाँ पर pappu yadav की सक्रियता नजर आती है, रात ही की बात है, एक जो है फैक्ट्री में आग लगती है और फिर वहाँ पर pappu yadav पहुँचते हैं, सोशल मीडिया पर वो तस्वीरें भी आती है। तो ये कहीं ना कहीं जनता से वो कनेक्शन दिखाने की कोशिश कर रहे हैं कि चुनाव भले ही पाँच साल में एक बार आता है, लेकिन जनता के लिए वो लगातार काम करते रहते हैं। और अब देखिए कि अभी जो चाहे वो जेडीयू के उम्मीदवार हो संतोष कुशवाहा या फिर बीमा भारती हो आरजेडी की, वो क्या वाकई उस तरीके से चुनाव के बावजूद भी सक्रिय हैं, ये एक बड़ा सवाल है। तो मुझे लगता है कि pappu yadav कहीं ना कहीं ये दिखाने की कोशिश कर रहे हैं, या फिर जिस ढंग से उन्होंने इससे पहले भी काम किया है उसे साफ तौर पर ये पता लगता है कि वो जो है अपनी जीत को लेकर के काफ़ी ज़्यादा आश्वस्त हैं। लेकिन जिस ढंग से पूरा का पूरा विपक्ष उनके खिलाफ था और तमाम बड़े नेता वहां पर पहुंच करके कहीं ना कहीं रैलियां कर बीमा भारती की जीत को सुनिश्चित करना चाह रहे थे, संतोष कुशवाहा की तरफ से भी वहां पर लगातार नेताओं की रैली हुई थी। तो अब ऐसे में pappu yadav की खातिर क्या जनता उनके साथ खड़ी हुई होगी, ये देखना होगा, क्योंकि pappu yadav मात्र चुनाव के समय ही जनता के लिए काम नहीं कर रहे थे, बल्कि वो लगातार जो है कई वर्षों से उस पूरे के पूरे सीमांचल वाले इलाके में काम कर रहे थे। और वो जो है खास करके पूर्णिया सीट की बात नहीं है, बल्कि आसपास की जो तमाम सीटें हैं, चाहे या तमाम ज़िले हैं, खगड़िया की बात करें, अररिया की बात करें, ये तमाम ऐसे ज़िले हैं जहाँ पर जन अधिकार पार्टी जब वो जो है नेतृत्व कर रहे थे उसका, उस समय पार्टी का संगठन इन तमाम ज़िलों में काफ़ी मजबूत था। तो मुझे लगता है कि ये सारे ऐसे फैक्टर हैं जो कहीं ना कहीं उनके पक्ष में जा सकते हैं। लेकिन अब देखना है कि आखिरकार इस इंडिया गठबंधन और विपक्ष की एकजुटता के बावजूद भी क्या pappu yadav निर्दलीय इस सीट से जो है अपनी जीत सुनिश्चित कर पाएंगे।
अगर pappu yadav ने जीत सुनिश्चित की तो कहीं ना कहीं महागठबंधन की तरफ से आरजेडी जो दावा करती हुई नजर आ रही थी, जो दावा ये था कि आप इंडिया अलायंस को जिता दीजिए, यानी कि आरजेडी को जिता दीजिए, वरना अगर आप बीमा भारती को नहीं जिता सकते हैं आरजेडी की तो सीधे तौर पर आप एनडीए को समर्थन देते हुए नजर आइए, यानी कि जेडीयू के संतोष कुशवाहा को जिता दीजिए, ये दावा tejashwi yadav करते हुए नजर आ रहे थे। लेकिन अगर परिणाम सामने आए तो वही tejashwi yadav भी कहीं ना कहीं अपनी बोलती बंद करते हुए भी नजर आएंगे और वही tejashwi yadav pappu yadav का समर्थन करते हुए बीमा भारती को आरजेडी से कहीं ना कहीं बाहर का रास्ता दिखा भी सकते हैं, ऐसा माना जा रहा है। लेकिन इस मुद्दे को लेकर अब आपकी क्या राय बनती है कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। देखते रहें spn9news। धन्यवाद।